साइपर चर्चा में सबसे पहले बात दुनिया के सबसे उचे रंक शेत्र में तनात सेना की पहली महिला ऑफिसर की Fire and Fury Corps की Officer Captain Şiva Khan ने सियाचन Glacier की सबसे उचे युदिक शेत्र में 100 दन सफलता पूरबग पूरे कर लिये हैं फारें फिरी कॉप्स की कैप्टन शिवा चौहान दुनिया की सबसे उची युद्ध शेद्र कुमार पोस्ट में ओपरेशनल रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बन गई है सियाचन में तीन महिने पहले जब उनने इतैनात किया गया था तो पूरे देश मिसकी चर्चा हुई थी शिवा ने सियाचन में तैनाती स्विकार करके इतिहास रच दिया और अब उन्होंने वहाँ पर अपनी ड्यूटी करते हुए सौ दिन पूरे कर लिये हैं आपको बता दे कि कैप्टन शिवा चौहान को इस साल दो जन्वरी को एक कठिन चड़हाई के बाद सियाचीन में मौझूद पार अन फ्यूरी कॉक टीम में शामल किया गया था कैप्टन शिवा चौहान को सियाचीन बैटल स्कूल में कैप्टन शिवा चौहान को कठोर प्रसक्षन यहां दिया गया इसमें बर्थ की दिवार पर चड़ना, हिमस्खलन और हिमस्खलन बचाव और सर्वाइवल से जुड़े अभ्यास शामिल थे क्याप्टन शौखान की नेतिस्ट में सापोस की टीम पर इंजीनियर से जुड़े कामों की जिम्मधारी है क्याप्टन शुवा राजस्थान की हैं उन्होंने 11 साल की उम्र में अपने पिता को खो दिया था उनकी मा एक गृहनी थी जिनुनी उनकी पढ़ाई का ध्यान रखा क्याप्टन शुवा ने अपनी स्कूली सिक्षा उदैपुर से पूरी की उन्होंने सिविल इंजीनियरिंग में डिग्री हासिल की है हमारी समधाता सुमित चौधरी हमारी सा जुड़ गये है सुमित एक महिला का इस मुकाम पर पहुँचना अपने आप में बहुत बड़ी बात है जबकि हम जानते हैं कि सबसे उचा रणशेत्र है ये सियाची और उस पर क्याप्टन शुवा चौहान का सौ दिन पूरा करने का सौ दिन पूरा हो गये हैं सौ दिन उनके हो गये हैं वाकई बहुत बड़ी बात कि ये दुनिया का सबसे उचा रंशेक्र तो है यहां पर युद यसी परिसी से जादा वहां पर बने रहना ही अपने आपने युद जजी सिती होती है जहां पर आपको बिना ऑक्सिजन की कमी के पंगरा से 16,000 पी मिनिमम उचाई मैं आपको बता रहा है डिप्लाइमेंट की तुकि इसके जादा उचाई जाती है करीवन 11,000 पी जाती है पेज़गों पर कुमार कोर्ट के ऐसी कोर्ट भी है लेकिन आप मानी कि आने वाले वाले वक्त में से कई ऐसी महिला जो सुल्जर्श है ना जिर्ज उनको इंस्पेरेशन मिलेंगी बल्कि ये भी की वहां पर महिलाओं के दॉइमेंट का यानी उपरेशनल एयरिया के दिप्वॉइमेंट का उनका है राफ्ता कुला चुले राने वाले वक्त में और शिवा चौन ना सब एक इंजिनियर इविंग के आती हैं इंडिनावी में बलकि आने वाले बख में जब दूसरे विंग हो या आपके अपके अपाद मुसके हैं कि अगली बार अगर उनको दूसरे विंग हो उनकी जब डिपॉयमेंट इबाद आएंगी तब महिनाओं को बहुत ज़ादा है सुभा का तापमान माइनस 21 डिग्री बरफीला तुफान शुरू हो जाए तो तीन हफ्ते तक वहाँ पर रहता है और उससे भी बड़ी शुनौती देखिए एक तरफ चीन और एक तरफ पाकिस्तान जिस जगह पर कैपनिंग शिवा चानाथ तैनाथ थी कि बिल्कुल जिया चीन का अपना जो स्ट्राटिजिगल इंपोर्टन सा जो बहुत ज़ादा इंपोर्टन थै क्यूंकि नासे आप कहरें चीन और पाकिस्तान बल्कि ये एक ऐसा इलाका है जहां पर डिप्लॉय रहे कर आप अपने पूरे लिलदा के एरिया को या प्रा प है तिक आप अदाय आते हैं, प्राकिटिंग दिपिकल्टीज हैं उसको लेकर ज्यादा कैज़वल्टीज होति है अऀसे एरिया में बने रहना ही अपने हाप एक बहुत बड़ा बहुत मुश्किल होता है यही वज़ाई जिए है कि यहां पर डिपॉयमेंट के जाने वाले कर देश को आज जो एक बड़ी सौगात मिली है उसके बारे में पूरी डिटेश के लिए तो यह मुकाम हासल करना देखिए अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट तो देश को आज जो एक बड़ी सौगात मिली है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं देश को आज एक और वंदे भारत ट्रेन की सौगात मिल गई है इस ट्रेन से राजस्थान आने जाने वाले तमाम लोग जो है उनको काफी फाइदा होने वाला है क्यूंकि टॉरिस्ट को भी जैपूर अज अजमेर पहुंचने में अब काफी आसानी होगी बिलकुल वंदे भारत ट्रेन शिताबधी ट्रेन से भी एक घंटे कम वक्त में अजमेर पहुंचा देगी इस ट्रेन में यात्रियों को वर्ल्ड क्लास की सुविधा मिलेगी वो तो अच्छी बात है ही लेकिन सफर छोटा ह हो जाएगा सबसे ज़्यादा सहूलियत इस बात से होगी दिल्ली और अजमेर के बीच सफर करने वालों को वंदे भारत की रूप में शुब सौगात मिली है ट्रेन से सफर करने वाले यात्रियों के लिए दोनों शहरों के बीच का फास्ता अब और कम हो गया है बड़ी बात यह है कि बंदे भारत शताबदी एक्सप्रेस से भी एक घंटे कम में ये दूरी टै करेगी प्रधानमंत्री मोदी ने वीडियो कॉंफरेंसिंग के जरी बंदे भारत ट्रेन को हली चंडी दिखाई दिल्ली जैपुर अजमे रूट पर चलाए जाने वाली राड़िस्तान की पहली बंदे भारत एक्सप्रेस है मुझे खुसी है कि बंदे भारत ट्रेन, हाज विकास, आदुनिकता, स्थीरता और आत्मन दिर्भरता का परियाए बन चुकी है आज की बंदे भारत की यात्रा, कल हमें विशिद भारत की आत्रा की और ले जाएगी इस ट्रेन के शुरू होने से पुश्कर और अजमेर दरगा समेथ आजिस्तान के प्रमुक प्रेटन सलो की करेक्टिविटी में सुधार होगा जिससे क्षित्र के सामाजिक आर्थिक विकास को भी बढ़ावा मिल सकेगा दिली से अजमेर तक के सफर को आसान बनाने वाले इस ट्रेन के शुरू होने को लेकर यात्री भी काफे खुश है जहां तक ट्रेन की खासित की बात है तो इस ट्रेन में कई नई तक्निकों का इस्तिमाल किया क्या है लेकिन इसमें बाकाईदा सेंसर दी गए हैं और सेंसर ऐसे हैं कि जैसे ही ट्रेन के दर्वाजे के पास आप पहुंचेंगे ये अपने आप ओपन हो जाएंगे अब आप आईए थोड़ा सा भार इलाके में आप मूमल आपने ट्रेन के अंदर देखा होगा कि जब भी आप ट्रेन में सफर करते हैं तो यह स्पेस जो है बहुत जारा कंजिस्ट होता है लेकिन इसमें यात्यों के चलने फिरने के लिए बहुत जारा ध्यान दिया गया है और शायद यही वज़े है कि आप अगर चाहें तो पूरी ट्रेन में जो है वो आसानी से सफर कर सकते हैं यहाँ पर जो आपको स्क्रीन नजरा लगी है इस स्क्रीन में आम तोर पर जो दिखेगा वो यह दिखेगा कि अगला इस्टेशन कौन सा है दूसरा स्टेशन कितनी दूर है आपके गाड़ी के स्पीट क्या है गाड़ी कितनी गती से चल रही है और इसके लावा बंदे भारत के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिल सकती है तो ये तमाम ऐसी चीज़े हैं जो समझाती हैं कि ट्रेन रेलवे लगातार हाइटेक होता जा रहा है और शायर यही वज़े है कि आम यात्री जब रेलवे के अंदर ये महसूस करने के लिए आए कि उसकी रेल सबसे अलग है तो ये रेल उसको ये एहसास ज़रूर दिलाएग अगर आप बंदिभार ट्रेन से सफर कर रहे हैं अगर आपको सफर के दौरान कोई दिककत होती है तो आप सीधे लोको पालिट से सब पर कर सकते हैं बिलाल वंदेभार ट्रेन स्पीड के मामले में अभी सभी ट्रेनों से आगे हैं इसलिए इसकी सुरक्षा को लेकर रेलवे काफी सतर्ग भी हैं बाकाइदा इसकी स्पीड और ट्रैक की मॉनिटरिंग ठोटी रहती है बुदवार को छोड़कर हफते में छे दिन अजमेर से संचालित होगी ये ट्रेन, ट्रेन में 12 AC चेरकार, 2 AC एक्जेकिटिव चेरकार और 2 ड्राइविंग कार समेट कुल 16 डब्बे होंगे करीब 60 मिनट पहने पहुंचा देगी यानि सबसे जल्दी पहुंचाने वाली ट्रेनों में से एक ट्रेन होगी बंदे भारत और शाद ही वज़े हैं कि ये ट्रेन जो है वो हाई राइस ओवर हैड एलेक्टिक मॉडल पर दुनिया की पहली सेमी हाई स्पेड से पैसेंजर लगाता की सरकार की कोशिश है कि एक के बाद एक नही ट्रेने चलाई जाएं और ये समझाया जाए कि आम लोगों के लिए किस तरके से लगाता रेलवे काम कर रहा है सरकार का लक्षए 2027 तक कुर्य देश में 470 वंदे भारत ट्रेन के परिचारन का है इसके साथ ही जल्धी वंदे भारत में एसी स्क्रीपर कोच की भी शुरुवात होनी जा रही है इसका मतलब है कि यातरी सोते हुए भी इस ट्रेन में आराम दायक सफर कर सकेंगे देवंकुर के साथ वरुन सिना चैपुर गुड नियूस टुडे रफ्तार की ये सौगात सिर्फ रेल नेटवर्क के जर्ये ही नहीं सरकार दे रही है बलकि सडकों को भी कुछ इसी तरह से तयार किया जा रहा है कि समय की बचत हो और सुविधा जनक ये बने तबी तो जमू कश्मीर में नई सरकों का जाल बिचाया जा रहा है करीब 35,000 करोड की लागत से जमू श्रिनगर को ओल वेदर कनेक्टिविटी की सौगात मिले वाली है टैनल इन सडकों की पहचान होगी केंजर मंत्री नितिंगर करी इस योचना पर खास नज़र बनाए हुए है श्रिनगर जे बनियाल के बीज बनी ये सुरंग जम्मू और श्रिनगर को मिलाने वाली ओल वेदर कनेक्टिविटी की एक एहम कड़ी है मौसम अब चाहे जितनी भी बेरखुई दिखा ले पारा लोड़के या बर्फ पड़े इस टैनल की वज़े से जम्मू और श्रिनगर हर मौसम में एक दूसरे से जोड़े रहेंगे मंगलबार को केंदरिय मंत्री नितिंगटकरी ने इस टैनल का मौायना किया उनके साथ एलजी मनोज सिनहा और केंदरिय मंत्री डाक्टर जीतन्दर सिंग भी मौजूद थे जम्मू और श्रिनगर के बीच के सफर को सहुलियत भरा बनाने के लिए करीब 35,000 करोड की लागत से तीन कोरिडोर बनाई जा रहे हैं इस टैनल से जम्मू और श्रिनगर के बीच ओल वैदर करेक्टिविटी हो जाएगी जम्मू से श्रिनगर का सफर साड़े तीन घंटे में पूरा हो जाएगा अभी इस सफर में 9 से 10 घंटे लगते हैं राम बन से बनिहाल तक 40 किलोमेटर की साड़क 2024 तक बन जाएगी टैनल बनने से जम्मू कश्मीर की बीच की दूरी 75 किलोमेटर कम हो जाएगी तीनों प्रोजेक्ट जो जम्मू स्रिनगर के बीच के आतरा को सुगब बनाने के लिए करीब 35,000 करोड के लागत से ये 3 के रोड़ बना रहे इसमें से जो जम्मू उधमपूर स्रिनगर मारग है जिसका आज हमने निरिक्षन किया एक टनिल का मैंने हमने इनागरेशन भी किया अधरिनिया गवर्नर साब, विके सिंग साब और जेतिने सिंग जी और मैंने मिलकर और वो टनिल के भी शुरुवात हो गई तो जम्मू से उधमपूर, रामबन, बनियाल से स्रिनगर तक ये 16,000 करोड की लागत से अब इसकी लेंग्ट 245 किलोमेटर ही रही है क्योंकि टनिल बनने के कारण लेंग्ट कम हो गई है ये चार लेंड मार्गे बनाय जा रहा है इसमें से 200 किलोमेटर मार्ग फोर लेंड हो गया है और 21.5 किलोमेटर की 10 टनिल का निर्माण हो गया है नितिन गटकरी ने जम्मू कश्मीर में बने एशिया की सबसे लंबी जोजिले टनल का मुआयना भी किया इसके साथ ही अमरनाथ यातिरों को भी जम्मू कश्मीर में नई मार्ग की सोगात मिलने जा रही है अमरनाथ जाने वाले शर्दालियों के लिए भी करीब 53 करोड रुपे की लागत से 110 किलोमेटर के नई मार्ग का निर्माण किया जाएगा अमरनाथ मार्ग के बारे में एक इंपोर्टन बात के बल कहूंगा कि हमारे मनोज जी ने हमारे पास मांग की थी कि अमरनाथ तिरते आतरों के लिए मार्ग निर्माण का प्रस्ताओ उसको आज मुझे खुशी हो रही है कि हमने स्विकृति दी है और 5300 करोड की लागत से 110 किलोमेटर चार लेन टू लेन पर शोल्डर के मार्ग निर्माण की मैं आज गोशना करता हूँ जम्मो कश्मीर चैसुनील जीभाट को ट्यूज टूडे जिंडोरी की मशूर गोन पैंटिंग के साथ आपको बता दे मद्यप्रदेश के पांच उसपादों को GI टाग मिलने से मद्यप्रदेश के लोगों को बड़ी सौगात मिली है इसमें मद्यप्रदेश के मशूर शर्वती गेहों भी शामिल है जी आई टैग मिलने से प्रोड़क्स को एक नई पहचान तो मिलती ही है उसका महत भी काफी हद तक बढ़ जाता है मद्रप्रदेश के पांच हज सशेल्प उत्वादों को एक साथ जी आई टैग मिलने से कलाकारों का उत्सा सात्वें असमान पर है इनमें शामिल है डिन्डोरी जिले की प्रसेद गोंड पेंटिंग गोंड पेंटिंग डिन्डोरी जिले के आदिवासी समुदाय की खास पहचान रही है जी आई टैग मिलने से गोंड पेंटिंग से जोड़े कलाकारों को राश्ट्री अस्तर पर पहचान तो मिलेगी ही साथ उन्हें आर्थिक लब भी होगा अच्छी बात है िद्रकार ने जी आई टैग के निये चारी किया है ये जी आई टैग अप्लीकिशन नंबर 699 के तार्य हुआ है भारत मैं शर्वति गिहू की क्यूलीटी को सर्वत्तम माना जाता है शर्वती गेहूं और इससे बने प्रोडक्ट्स दुनिया भर में निर्यात होते हैं अच्छा मिलेगा मांग अच्छी आएगी अब आप ये जान लीजिये कि जी आई टैक क्या है और इसके मिलने का मतलब क्या है किसी खास उतपात के रजिस्ट्रिशन और संद्रक्षन के मकसद से दिसंबर 1999 में जियोग्राफिकल इंडिकेशन और गूड्स बिल संसत से पारिद किया गया एक्ट बनने के बाद इसे 2003 में लागू किया गया किसी खास जगह से जुड़े खास उतपात को जी आई टैक दिया जाता है जिसके बाद उस उतपात को खास पहजान मिल जाती है और उसका महत्व बढ़ जाता है किसी प्रोड़क्ट का जी आई टैक हासिल करने के लिए आवेदन करना पड़ता है उत्पात को बनाने वाली association या कोई collective body जो इटेक के लिए आवेदन कर सकती है सरकारी इस्तर पर भी आवेदन किया जा सकता है सिहोर से नावेद जाफरी के साथ बिरो रिपोर्ट, गुडनिस टुडे बात कर लेते हैं मौसम की, देखें गरμी लगतार बढ़ रही है मौसम का मजास पदल रहा है, दिल्ली समेट देश के जाधतर हिसों में पारा चड़ रहा है दिल्ली में तो कल मौसम का सबसे गर्म दिन दर्ज हुआ है बिल्कुल वही सूरत में इतनी गर्मी पड़ी कि सडक का एक हिस्सा ही पिखल गया मौसम भाग भी कह रहा है कि पारा आने वाले दिनों में और भी जादा चड़ेगा ऐसे में जरूरी हो जाता है कि गर्मी से जुड़ी सावधानिया आप अपनाएं और अपनी सिहत का भी खयाल रखें दिल्ली समित पूरे उत्तर और पूर्वी भारत में अब सूरज की तपेश बढ़ने लगी है तापमान बढ़ने के साथ ही गर्मी में इज़ाफा हो रहा है माना जा रहा है कि अभी तो शुरुआत है आने वाले दिनों में धूप के तीखे तेवरों के चलते गर्मी और बढ़ सकती है मौसम विभाग की माने तो अपरैल के मद्दे से जून तक अधिक्तम तापमान सामानी से उपर ही रह सकता है दिल्ली में आने वाले दिनों में तापमान 40 डिगरी तक पहुंचने का अनुमान है दिल्ली में मंगलवार को तापमान 38.6 डिगरी दर्ज किया गया मंगलवार को दिल्ली में पारा साल के अब तक के उच्चतम स्तर पर रहा आज भी तापमान 34 डिगरी के आसपास बना हुआ है और मौसम विभाग ने ये साफ कर दिया है कि यहां से अब आगे दिल्ली वालों को गर्मी और धूप का ही सामना करना होगा इस पूरे हफते की हम बात करें तो इस पूरे हफते में तापमान 38 डिगरी तक जा सकता है और अपरेल और जून के बीच में तापमान 42 डिगरी तक पहुच सकता है केवल दिल्ली और आजपास के इलाकों में ही नहीं बलके दूसरे इलाकों में भी अभी से गर्मी बढ़ने के आसार है बढ़ती गर्मी को देखते हुए खास तरकता बड़ती जा रही है ओडिशा में 12 से 16 अप्रेल तक स्कूलों में छुट्टी कर दी गई है ताकि बच्चों को परिशानी का सामना न करना पड़े राज्जी के कई इलाकों में पारा 40 डिगरी के पार जा चुका है गर्मी का साफ असर पश्युमी भारत में भी दिखने लगा है गुजरात के सूरत में तो गर्मी के चलते सडक ही पिघल गई सूरत के अडाजन इलाके के जिलानी ब्रिज के पास सडक का डामर पिघल गया सूरत में अभी तापमान 35 से 36 के आसपास है बड़ती गर्मी को देखते हुए सेहत से जोड़ी सावधानी जरूरी है इस दोरान खूप पानी पीना चाहिए पानी बोड़ी को हाइडरेट रखता है जूस भी फाइदमन्द होता है मौसमी फल और सबजियों का सेवन करें बार-बार चाय कॉफी पीने से बचें हलके और ढीले ढाले कपड़े पहनें दूप में निकलने पर छाते का इस्तमाल करें सेर को ढख कर रखें गर्म हवा से आँखों के बचाव के लिए चश्मा पहने अभी तो गर्मी के शुरुआत हुई है आने वाले दिनों में तपेश और बढ़ेगी लहाजा जरूरी है कि आप सावधानी बढ़तें ताकि चड़ता पारा आपको परिशान ना करें और आप स्वस्त रहें गर्मी के साथ-साथ तापमान बढ़ने के साथ-साथ जो E-QI है वो भी बढ़तावा दिखाई पढ़ रहा है मतलब हवा भी प्रदूशित होती हुई दिखाई पढ़ रही है आने वाले दिन इसी तरह गर्मी भरे होंगे प्रदूशित होंगे ऐसे में अगर आप गर्मी में धूप में घर से बाहर निकल रहे हैं तो अपने साथ वो सारा समान लेकर जरूर निकलें जिससे आपको गर्मी लगने पर रहत मैसूस हो अपने साथ पानी के पॉर्टर लखें और दूसरे इंतिजाम करके ही अपने घर से बाहर निकलें तेमरामिन मनीश जहां के साथ मनीश चरसिया गुड नियूस टुडे दिल्ली बात ब्रीन एनरजी की करेंगे सरकार का जोर ब्रीन एनरजी पर लगातार बढ़ता जा रहा है और कोशुश भी यही है कि जब एक इंधनों का इस्तमाल कम से कम हो लेहाँ साथ सोलर एनरजी पर ज्यादा जोर दिया जा रहा है आपको बता दे कि पंजाब इंजीनिरिंग कॉलेज की एक रिसर्च इस मामले में लोगों की काफी मदद कर सकती है यह रिसर्च उन लोगों के लिए फाइदे मन्द है जो की बिजली के लिए सोलर पैनल का इस्तमाल करते है ग्रीन इनरजी को पढ़ावा देने के लिए सरकार की ओर से तमाम कोशिश शिक की जा रही है ज्यादा से ज्यादा लोगों को जाकरुक किया जा रहा है इसके लिए सरकार सोलर पैनल पर लोगों को सबसीडी भी दे रही है ग्रीन एनरजी और सोलर पैनल पर पंजाब इंजिनिरिंग कॉलेज की एक रिसर्च सामने आई है जिसमें करीब दो साल तक सोलर पैनल लगाने के दिशा और उसके एंगल पर अधेन किया गया है और रिसर्च में पाया गया है कि मार्च से लेकर अक्टूबर तक सबसीज़ ज़्यादा सोलर एनरजी को इकठा किया जा सकता है इसे अगर दक्षुन दिशा में सोलर डिगरी के एंगल में इंस्टॉल किया जाता है तो ज़्यादा एनरजी स्टोर की जा सकती है पंजाब इंजिनियरी कॉलेज की इस रिपोर्ट के बाद ग्रीन इनर्जी को और भी बढ़ावा मिलने की उम्मीद जगी है पंजाब इंजिनियरी कॉलेज यानि की पिक ने अपने अधियन में पाया है कि अगर आप सोलर पैनल्स को दक्षिन दिशा में और सोलर डिग्री एंगल में इंस्टॉल करते हैं तो सबसे ज़ादा मैक्सिमम आउटपुट यानि की सोलर इनर्जी यानि की उर्जा है वो इकठी होती है उसके इसासाथ मार्ज से लेकर अक्तूबर माहीने तक सबसे ज़ादा 80% एनर्जी को इकठा किया जा सकता है दिश में पिछले कुछ सालों में ग्रीन एनर्जी को लेकर लोगों में जागरुकता भी बड़ी है क्योंकि ग्रीन एनर्जी के इस्तमाल से पर्यावरन को भी कोई नुकसान नहीं होता चंडीगड से ललीच शर्मा के साथ बिर रपोर्ट गुटनस टुटे बात कर लेते हैं गैजिट्स के शौकीनों के साथ जुड़ी हुई एपल देखे अपने भारते ग्राकों को बड़ा तफ़ा देने वाला है भारत में पहली बार एपल दो रीटेल स्टोर्स खोलने जा रहा है पहला मुंबई में और दूसरा दिल्ली में बिल्कुल भारत में मैनेफाक्शनिंग शुरू करने के बाद एपल का अपना रीटेल स्टोर कोरना भारत के लिए खोशी की बात है तो कब खुलेंगे ये दोनों स्टोर और क्या होगा इससे ग्राहकों को फाइदा देखे हमारी इस खास रपोर्ट में दुनिया के दिगस्टेक कंपणी एपल का भारत में ये सबसे बड़ा कदम होगा एपल भारत में एक नहीं दो-दो रीटेल स्टोर्स खोलने के तयारी कर रहा है एपल का भारत में पहला स्टोर मुंबाई के जियो वर्ल्ड ड्राइब में 18 अप्रेल से लोगों के लिए खोल दिया जाएगा मुंबाई स्टोर के लॉंच में एपल के CEO टीम कुक भी शामिल हो सकते हैं मुंबाई के बिजनेस सब माने जाने वाले बांदरा कूरला कॉम्पलेक्स में हाल ही में जियो वर्ल्ड मॉल बनकर तयार हुआ है अब मुंबाई के इस सबसे नए मॉल में एपल का पहला भारती स्टोर खुलने जा रहा है जो मुंबाई की पहचान काली पेली टैक्सी की थीम पर बनाया जाएगा इसके बाद एपल का दूसा स्टोर दिल्ली के साकेत में 20 अपरेल को खुला जाएगा भारत में आईफोन बेचने में बड़ी खामयाभी हासिल करने के बाद एपल रिटेल के जरीए कमपनी अपनी पोजीशन को मजबूत करने को लेकर भरोसिमंद है अभी तक एपल ने भारत में आईफोन और दूसरे प्रोडक्ट्स की विक्री, इ-कॉमर्स वेबसाइट्स और फ्रिंचाइजी मॉडल पर आधारित रिटेल चेंज के जरीए की है ऐसे में एपल का भारत आना और खुद से रिटेल कारोबार पर फोकस करने के रणनीती भनाना भारत के बढ़ते मार्केट्स की ताकत का नमूना है फरवरी में एपल के CEO टीम को कहे चुके हैं कि एपल के लिए भारत अब बड़ा फोकस एरिया बन गया है एपल भारत में अपने विस्तार पर तीजी से काम कर रहा है बार्टिय स्मार्ट फोन मार्केट में एपल की हिस्दारी 2019 के एक फिज़ी से बढ़कर इस साल तक 5% होने का अनुमान है रिटेल से पहले ही एपल ने भारत में अपनी मैनुफैक्सिरिंग को मजबूत करना शुरू कर दिया है इसकी वज़ा है कि भारत में ही स्मार्ट फोन के निर्मान और उनकी बिकरी की वज़ा से सप्लाई चेन में किसी तरह का ब्रेक नहीं लगेगा इसके साथ ही चीन पर जरूरत से ज़ादा निर्भरता खत्म करने की कोशिश के तहट भी भारत को एपल अपनी ज़्यादा से ज़्यादा यूजनाओं में शामिल कर रहा है एपल के वेंडर फॉक्स कॉन टेकनोलोजी ग्रूप ने भारत में नए प्लांट के लिए 700 मिलियन डॉलर के निवेश की यूजना बनाई है इससे संकेत मिल रहा है कि चीन के अलावा दूसरे देशों में मैनुफैक्टिरिंग शिफ्ट करने के लिए कमपनी बड़ी तयारी कर रही है ऐसे में साफ है कि एपल का भारत में आना और यहाँ पर केवल मैनुफैक्टिरिंग के विकल्प की तलाश भर नहीं है कमपनी तो मैनुफैक्टिरिंग के साथ साथ रिटेल को भारत में लेकर ही इसलिए आई है क्योंकि यह उसके प्रोड़क्ट के लिए बड़ा बाजार है वैसे मज़ा आपको भी आएगा आई प्रियल की फण गली में छे बजे मेरे साथ बिल्कुल तो शगुता ने कह दिया मतलब हमारी जाने का वक्त आ गया है अब आप आगे देखिए देगुमा के लेकिन हाँ अच्छी सच्ची और ताजा यानि कि चाए की तरह खबरों के लिए देखते रहिए गुद न्यूस तोड़े